जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं Asardar Totke. धार्मिक तौर पर बहुत अधिक महत्वपूर्ण होती हैं तुलसी से जुड़ी ये दस बातें। तो आइए दोस्तों जानते हैं इनके बारे में। दोस्तों, धार्मिक तौर पर तुलसी का पौधा शुभ का प्रतीक माना जाता है। इसे तोड़ते समय कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत अधिक जरूरी होता है। इन सावधानियों को अपनाकर आप कई तरह के नुकसान से बच सकते हैं। तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल भगवान विष्णु को भोग लगाने के लिए भी किया जाता है और कहा जाता है कि भगवान विष्णु बिना तुलसी के पत्ता डाले लगाए गए भोग को स्वीकार नहीं करते। तो आइए दोस्तों जानते हैं धार्मिक अनुसार तुलसी से जुड़ी दस बातों के बारे में। पहला, तुलसी को शास्त्रों में पूजनीय पौधा माना जाता है और साथ ही इसका इस्तेमाल कई बीमारियों के इलाज में भी किया जाता है। तुलसी के पौधे की पूजा धन की देवी माँ लक्ष्मी की पूजा के बराबर मानी गई है, क्योंकि तुलसी के पौधे में माता लक्ष्मी निवास करती हैं। शास्त्रों में बताया गया है कि कभी भी तुलसी के पत्तों को नाखूनों से नहीं तोड़ना चाहिए। ऐसा करने से आपको दोष लगता है। सूर्य अस्त के बाद भी तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। माना जाता है कि इस समय देवी लक्ष्मी विश्राम करती हैं। इसके अलावा तुलसी के पत्तों को रविवार के दिन भी तोड़ना गलत होता है। इससे आपको बहुत अधिक नुकसान झेलना पड़ सकता है। रविवार को पौधे में जल भी नहीं डालना चाहिए और न ही तुलसी की पूजा करनी चाहिए। इस दिन यह सब करना भी निषेध होता है। तुलसी के पत्तों को कभी भी चबाकर नहीं खाना चाहिए। इससे भी आर्थिक तौर पर समस्याएं झेलनी पड़ सकती हैं। तुलसी के पौधे से जो पत्ते सूखकर टूट जाते हैं उन्हें कूड़े में नहीं फेंकना चाहिए। इसके बजाय इन्हें मिट्टी में दबा दें या फिर नदी में प्रवाहित कर दें। भगवान शंकर की पूजा में तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल न करें। शास्त्रों में ऐसा करना निषेध बताया गया है। अमावस्या, चतुर्दशी और द्वादशी की तिथि पर भी तुलसी के पत्तों को तोड़ना बुरा माना जाता है, इसलिए ऐसा करने से बचना चाहिए। तो दोस्तों, यदि आप भी अपने घर में सुख समृद्धि और धन संपदा चाहते हैं और माँ लक्ष्मी की कृपा के पात्र बनना चाहते हैं तो तुलसी से जुड़ी इन दस बातों का जरूर ध्यान रखें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।